दोस्तों सबसे पहले मैं एक नौजवान होने के नाते भारतिय राष्टिय कॉंग्रेस की जो मौझूदा स्टेरिंग कमिटी है उसने जो संबिधार में एक संसोधन किया है कि पार्टी प्रतिनिधित्य में हर एक अस्तर पर पचास वर्ष से कम उम्र के विक्ति को पचास प्रतिसक तक सीट जो आरक्षित किया गया है मैं इस देश के नौजवानों के बिहाफ पर भारतिय राष्टिय कॉंग्रेस को कोटी कोटी धन्यवाद करना चाहता हूँ दोस्तों मैं समझता हूँ कि एक महत्पूर्ण रेजिलूशन है महत्पूर्ण रेजिलूशन इसलिए है कि आप सब जानते हैं कि भारत दुनिया का सबसे नौजवान देश है दुनिया का हर पाचवा नौजवान कोई न कोई भारतिय है ऐसे वक्त में देश की दशा क्या होगी देश की राजनीती क्या होगी समाज का स्वरूप क्या होगा और हमारे आने वाले भविस्ट का मुस्तक्बिल क्या होगा इसको इस देश का नौजवान तया करेंगे कॉंग्रेस पार्टी ने इस बदलाव को महसूस किया है उसके लिए हम अपने बरिस्ट नित्रित को बहुत-बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं दोस्तों आज जब राहिपूर में देश की सबसे पुरानी पार्टी उसका पचास दिवा महादिवेशन हो रहा है तो हमारे सामने कुछ महत्पुर्न सवाल हैं और उन्हीं महत्पुर्न सवालों पर चल्चा करने के लिए यह हमारा डिसकसन हो रहा है यह प्लेनरी सेशन हो रहा है और यहां मैं आपके बीच मौझूद हूँ हमारे देश के एकॉनमिक, आर्थिक और राजनितिक रेजिलूशन क्या होना चाहिए उसके संबंध में कुछ बातें रखने के लिए सबसे पहली बात तो हमको यह समझना चाहिए देश की अर्थ विवस्था देश के लोगों को अज नजर अंदाज करके नहीं चल सकती है कोई भी ऐसी आर्थिक नीती जिसमें देश के लोगों को नजर अंदाज किया गया है वो आर्थिक निती देश की आर्थिक निती नहीं हो सकती है और आज हम जिस मोर पर खड़े हैं हम देख रहे हैं कि नारा देश का लगाया जाता है नाम देश का लिया जाता है और तिजोरियां दोस्त की भड़ी जाती है ऐसी आर्थिक नितिया आज देश के अंदर लाई जा रही है मेरा एक सीधा सवाल है इस देश के हुक्मरानों से कॉंग्रेस पार्थी का एक काम कारिकरता होने के चलते कि ऐसी कौन सी ऐसी निति है कि देश गरीब हो रहा है हमारा आर्थिक आंकरा हमको बताता है कि देश में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी है आज के वक्त में कोई ऐसा सेक्टर नहीं है जहां बेरोजगारी सर्चर करके बोल नहीं रही है आप तमाम सरवे उठा करके देख लीजिए लगातार अमीर और गरीब की खाई बढ़ती जा रही है इस देश के संसाधनों पर मुठी भर लोगों का कबजा होता जा रहा है वैसी परिस्थिती में जो देश की संकलपना है जिसको महात्मा गांधी ने देखा है जिसको मौराना अबुलकलाम आजाद ने देखा है जिसको सुवास चंद्र बोस ने देखा है जिसको स्रीमत इंद्रा गांधी ने देखा जिसको चड़िया राजीव गांधी ने देखा जिसको इस देश की संबिधान ने इस रूप में वर्नित किया है कि देश देश के लोगों से बनता है जब देश देश के लोगों से बनता है तो आप मुझे बताईए कि देश कैसे गरीब हो रहा है और देश के दो-चार पूंजी पती कैसे अमीर हो रहे हैं यह कौन सी ऐसी जादू की छड़ी है जो मौझूदा सरकार चला रही है आप मुझे बताइए कि आम लोगों की आमदनी घटी जा रही है और देश के एक दो पूंजी पती दुनिया के अमीरों की सूची में जाकर के सुमार हो जाते हैं मैं यहां यह बात असपस्ट कर देना चाहता हूँ हमारी पार्टी अमीरों के खिलाफ नहीं है हमारी पार्टी पूंजी पतियों के खिलाफ नहीं है हमारी पार्टी उद्योग धंधों के खिलाफ नहीं है लेकिन हम ऐसा देश नहीं चाहते हैं जहां आम लोगों के पास रोटी नहीं हो और प्रधान मंत्री के पास चलने के लिए साहे आठ हजार करोड का विमान हो हम ऐसा देश नहीं चाहते हैं कि इस देश के आम लोगों के हाथ में सिख्षा नहीं हो क्लमמצ नहीं हो एसिटेट नहीं हो कंप्यूटर नहीं हो मुबाइल नहीं हो और इस डेश की जो सरकारी संपत्यां हैं BSNL estas Gayرب क्राश्म्ळ क्या कहा गया retire K практи никто कशी स्वाइब होता है भाई शाहब नहींहीं लगेगा अरह्य भाई सहल नहीं लगेगा तो आप मुझे बताईए कि जियो धन धना धन कैसे करेगा यह सवाल आज इस देश के सामने खड़ा है सरकार क्या करेगी यह सवाल मैं पूछना चाहता हूं इस देश के निति निर्माताओं से कि अगर एयर इंडिया नहीं होगा जब देश में नहीं होगा एयर इंडिया तो आप बताईए क्या करेंगे जोतिरादित सिंधिया जब एयर इंडिया नहीं होगा जब रेलबे नहीं होगा जब बीए सेनल नहीं होगा तो मैं कहता हूं कि इस देश में मंत्री की क्या जरूरत है जब देश में जनता नहीं होगी तो फिर इस देश में सरकार की क्या जरूरत है जब देश में स्कूल नहीं होगा अस्वताल नहीं होगे सरके नहीं होगी तो आप मुझे बताईए कि फिर संसत की क्या जरूरत है इस देश की जो पूरी की पूरी संकल्पना है उस संकल्पना को आज एक बार फिर से कॉंग्रेस के राष्टिय महाधिवेशन में पुनर विचारित करने की जरूरत है देश का मतलब होता है देश में रहने वाले लोग डीडी नेशनल पर एक कारिकरम आया करता था नहरू जी की किताब है डिसकबरी ओफ हिंडिया डिसकबरी ओफ हिंडिया के एपिसोड में नहरू जी आम लोगों से पूछते हैं कि बताईए कौन है भारत माता किसको भारत माता कहते हैं भारत माता इस देश में रहने वाले लो लोगों की जै और 140 करोड लोगों की जै का मतलब है कि 140 करोड लोगों के हाथ में पढ़ाई हो 140 करोड लोगों के हाथ में काम हो 140 करोड लोगों के लिए रोजगार की विवस्था हो 140 करोड लोगों के लिए इलाज की विवस्था हो 140 करोड लोगों के लिए चलने के लिए सरके हो गारियां हो रेलवे हो हवाई जहाज हो और आपने देखा कि देश में कुछ लोग लोकतंत्र को अपनी बपौती समझ लिये हैं अभी जब मैं हवाई जहाज की बात कर रहा था तो मुझे दिल्ली एयरपोर्ट याद आ गया दिल्ली एयरपोर्ट पे भारी जो है आता हूं आपको मालूम नहीं है भारतिया राष्ट्रिय कॉंग्रेस का इतिहास आपके पुर्खों ने जिन अंग्रेजों की चापलूसी की थी उन अंग्रेजों से लड़ करके हमने इस देश को आजादी दिलाई इस बात को याद रखिएगा ना आपके जेल से डरेंगे ना आपके मुकदमे से डरेंगे ना आपकी लाठियों से डरेंगे ना आपकी गोलियों से डरेंगे भारतिया राष्ट्रिय कॉंग्रेस इस देश की पार्टी है और इस देश के हकुक के लिए लड़ती रहेगी इस बात को याद रखिएगा और आज के समय में जो आर्थि अधानी का और नुक्सान होगा तो एलाईसी का यह हम नहीं चल देंगे इस बात को आप याद रखिएगा फाइदा होगा तो परणान मंद्री जी के दोस्त का और नुक्सान घोगा तो इस देश के आम लोगों का पैसा जो P.I. में पढ़ा हुआ है उसका यह हम नहीं चलने देंगे इस बात को याद रखिएगा इसी लिए हमारा political और economic resolution यह है कि भारतिय राष्ट्रिय कॉंग्रेस इंडियन Constitution का safe guard है हम इंडियन Constitution के पहरेदार हैं हम इंडियन Constitution के असली चोकीदार हैं इस बात को याद रखिएगा और इंडियन Constitution इस बात को रिजॉल करता है वी दपीपल आफ इंडिया और यह जो वी दप पीपल उनके अधिकार के लिए कल्यानकारी राज की अवधार्मा को बचाये रखने के लिए बारतिय राष्ट्रिय कॉंग्रेस संघर्स करेगी और यही जो पॉलिटिकल रेजिलूशन है कि हम देश के लोगों के बुनियादी सवालों के लिए रोजी रोटी कपरा मकान सिक्षा स्वास सरक बिजली पानी और इस देश के संभिधान के लिए संघर्स करते रहेंगे इसी आसा और उमीद के साथ आप तमाम संवानित मंच और आप तम जबस्ट और आप तमाम संवानित मंच और उन्वार्स